Salman Khan film Tere Naam Kay Liay Ganjay Kyun Huay? Dilchasp Waqia Batadia. भारतीय मारूफ अदाकार salman khan ने अपनी माजी की मकबूल तरीन फिल्म tere naam के किरदार राधे मोहन को निभाने का अहम फैसला लेते हुए फिल्म साइन करने का Dilchasp Waqia Batadia. Bollywood में प्रेम के नाम से पहचाने जाने वाले अदाकार salman khan ने 2003 में रिलीज होने वाली अपनी एक मकबूल तरीन फिल्म tere naam में राधे मोहन नामी एक बिगड़े हुए नौजवान का किरदार निभाया था, जो एक कॉलेज की तलबा निर्जरा भूमिका चावला की मोहब्बत में मुब्तला हो जाता है। इस फिल्म की मुनफरिद कहानी के अलावा फिल्म में salman khan के अपनाए गए अनोखे लुक्स ने भी फिल्म के रिलीज से कबल ही अवाम की तवज्जो अपनी जानिब मबजूल करवा ली थी। आधी फिल्म में salman khan की बीच की मांग पर लंबे बाल थे तो बकिया फिल्म में अदाकार को मुकम्मल तौर पर गंजा कर दिया गया था। आमतौर पर अदाकार अपने हेयर स्टाइल के हवाले से बेहद हसास होते हैं और गंजे होने का ख्याल भी अपने आस पास नहीं आने देते। ताहम salman khan ने ये बड़ा इकदाम 2003 में लिया और अब इन्होंने अपना सर मंडवाने का फैसला लेने की अहम वजह बता दी। इन्होंने एक भारतीय टेलीविजन शो में बताया कि tere naam के हिदायतकार ने इन्हें फिल्म की पेशकश की और कहा था कि इनको इस किरदार के लिए गंजा होना पड़ेगा, लेकिन salman ऐसा करने के लिए हरगिज तैयार नहीं थे। इनका कहना था कि वो इन दिनों एक और फिल्म कर रहे थे और एक रोज उनको तेज बुखार था और फिल्म के हिदायतकार इस बात पर बजिद थे कि मैं शूट पर आऊं। ताहम मैं हिदायतकार से तंग आ गया और मैंने बाथरूम में जाकर ट्रिमर उठाया और अपने सर के सारे बाल उतार कर खुद को गंजा कर लिया। अदाकार ने मजीद बताया कि मेरी फिल्म tere naam करने से कोई भी खुश नहीं था और हर कोई मुझे इस फिल्म को ना करने का ही मशवरा दे रहा था, लेकिन उन दिनों मैं जिस फिल्म को कर रहा था इसके हिदायतकार ने मुझे ये फैसला लेने पर मजबूर कर दिया। वाज़ेह रहे कि फिल्म tere naam 15 अगस्त 2003 को रिलीज हुई थी और इस फिल्म ने रिकॉर्ड बिजनेस करने के साथ साथ Bollywood के मतवालों, खासतौर पर पाकिस्तान और भारत में लड़कों के हेयर स्टाइल को यकसर तब्दील करके रख दिया था। तमाम लड़के salman khan की तरह बीच की मांग पर लंबे बाल को बतौर हेयर स्टाइल अपनाकर बेहद खुश थे।